इस तरह से हो रहा तो यह काफी चोट पहुंची है कुछ प्रस्चिती है ची आगे चिक आप लोगों के सामने आने मुझे सरम महसुद हो रही थी और वो सारा पैसा मेरा नहीं है या पैसा मेरे परिवार तता अन्समदित फारवू का है के सबसे पहले तो मैं अपना बेग्राउंड दे जयता हूं कि मैं तक्रिबन 30-30 साल से सक्रियर रानेती में हूं ओचे रानेती में तो वनोंसा 77-चीश हूं लेकिन मैं शक्रियर रानेती में मैं 30-50 साल तो हूं अरी अप मेरा पहला ऐसा वर्दात हुआ मेरे साथ में इसे मेरे दिल में काफी चोट पहुंची है चूकि मेरा हमेशा चाहता था कि मेरे पर कोई बिवाद नहा हो लेकिन आज बिवाद खाड़ा हो गया तो मुझे मजबूरन अपना और अपने परिवार के बारे में मैं जनक ताथ साहू दो बार राची के संसेत रहे हैं और उसके बाद हम लोगों ने काफी कुछ विकास के काम किया लोहर दगा हो राची हो और अन जगह में भी हम लोगों ने उरिशा हो जगह जगह हम लोगों ने काफी हम लोगों कुछ किया है और हमारे पिता जी सोरगे राय साह बलतेशाव। वो कि काफी गरीबों का मदद करते थें, समाद सेवा करते थें, और हम लोगों ने कॉलेज स्कूल काफी सारा खोला, हम लोगों ने, लेकिन आज इस तरह से जो हो रहा है, तो मुझे काफी दुख पहुंची है, और मैं दावे का साथ कह सकता हूं, कि जो पैसा बगला है, वो मेरा हर्म का पैसा है, हम लोगों सराव का पैसाया में, तकरीबन, हम सोस्ते हैं कि सौ शाल से भी उपर हो चुका है, और स्की सारी दनकरी ग़िए अब को देज़े रहा हूं, कि इन सौ साले में हम लोगों को ने, सलकाा को काफी कुछ किया, काफी र चोट पहुंची है, और मैं चाहता हूं कि इसका मैं अपने तरफ से खुलाता कर दूं, लोगों को जैनकारी मिले, और मैं दिल्ले में ही था, आप लोगों से मिलना चाहता था, लेकिन कुछ परचिती ऐची आगे थी, आप लोगों के सामने आने मुझे सरम महचूद हो रही थी और मैं रानिती छोड़ करके मैं अपने बिजनेस में भी नहीं ज्यादे ध्यान देता था बिजनेस मेरे परिवार वाले करते थे और कभी कबर में पूछते था बिजने स्कไ일 कर वारे मुवी बार्ठी हम को अधीक तब मैं राइनिती में समय दिए तो भूम進 22 यह अपनि परिवारे में भड़ियू को नहरा ने이 तक मोर्म पहले पाइन है कि हमारा जो परिवार है एक सहीयूप परिवारा बहुत बड़ा परिवार है हमारा इसमें कुल हम लोग छे भाई थे छे भाए alltså नंके बच्चे लोग हैं आज बच्चे लोग stretched उप quality ढ़े है और हमारा सौवजार से भी उपर कर तो जो कंपनी है या फिर पुराना ये बिजनेस है और हम यह जो कैस का जो पकड़ा गया है यह हमारे बैपार सराप से समधित फर्मों का पैसा पकड़ा गया है हमारा परिवार पिछले सौ साल से अधिक से चलता आ रहा है तो हमारा जो भी कारोबार है वह बिल्कूर परदेशी है आपकी जनकार के लिए में बता दूँ कि जो कैस पकड़ा गया है और सराप बिकरी का पैसा है क्योंकि सराप बैपार में सारा सेल कैस से होता है यह पैसा चिल केलेक्शन था यह पैसा को कांगरेस पार्टी तथा अन राजंशिक दोनों से कोई इस पैसे का कोई संब्द नहीं है जो कि चर्चा में आया है तो इसके बार में बता दरहा हूं यह उन रूप से हमारे कंपनी का पैसा था और यह क्यास का मैं जिकर किया वह क कैस के हमारा बेपार चलता डेली आप जोग भी जानते हों कि शराब जहां जहां भी बिजनेस होता है तो यह कैस का ही यह बिजनेस है हमारा और मैं हमारे फर्म के बारे बता देता हूं कि बल्दे शाहू, शुपर्चाथ शाहू और चंज के नाम से हमारे है, दुसरा है रिते शाहू यह तीनों फर्म हमारे रिष्षदार के हैं इसके अलावे हमारे और भी सारे रिष्षदार लोग हैं, उनके नाम से भी है यह फर्म जलता है जहां तक BPDL की बात जैसा है कि अखबार मीडिया के माधम से दिखाया जा रहा है, वह कैस जो बरामत नहीं हुआ है, वहाँ पर जो कैस को लोग बोलते हैं कि काफी मातरा में कैस वहाँ बरामत हुआ है, वह हमारा डिकलरी यह वहाँ पर है, वह तरह बनता भी है, और वहाँ किसी तरह के भी कोई भी कैस नहीं पकड़ा गया, अब जो भी पैसा मेडिया के माधम से मेरा दिखाया जा रहा है, वह सारा पैसा मेरा नहीं है, या पैसा मेरे परिवारत अन्समदीश फार्वों का है, तो मैं यहीं आपको जनकारी दे रहा हुँ कि जो भी चीज आप मैं पड़कर बता, वो बिल्कुल सथ है, इसमें किसी तरह के भी कोई छीपाने वाली बात नहीं है, आप इसको इस पर आप, को मैं कुल रूप से मैं कंफिडेंस के साथ कर रहा हुँ कि इनकंटेक्स ने छापा मारा है, तो इसकी सारे हिसाब किताब मैं हम लोगों को दूंगा क्योंकि अभी बहुत सारा चीज है, इसा हमको पता चला कि घरवाले से मैंने चर्चा किया, तो पता चला कि यह पैसा हम लोगों के जैसे महुआ खरिकता है, उसी से सराब बनता है, उसका हुपी कुछ पेमेंट देना होना था, अभी पॉलिसी मेटर में कुछ पैसा रेवन जो भी चीज दिखाना वो इंकम टेक्स के सामने ही देंगे, तो आप कुछ दिन और इंतिजार कीचे, मैं और भी चीज पर आपके सामने आकर बताऊंगा, जो कि मैं किसी तरह की कोई भी चीज में है, जैंकम टेक्स हो या और कोई है, मैं सब को हम लोग उनको मदद करेंग और सारा चीज के जनकारी मैं जनटा के सामने रखंगे जाके हैं